नमस्कार दोस्तों, स्टॉक क्रेज के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों आज संडे के दिन कल मार्केट ओपन होगा। मैं ट्रेड थोड़ा सा लेने में अवॉइड कर रहा हूँ अनटिल और अनलेस कि बहुत रिस्क रिवार्ड जो है आपका बहुत ज़्यादा फेवरेबल ना हो या आपका पैटर्न, जिस पैटर्न पर आप ट्रेड ले रहे हो क्लियर कट आपको कंफर्मेशन ना दे, ठीक है ना। अनटिल और अनलेस रिस्क रिवार्ड फेवरेबल होना और क्लियर कट आपको कंफर्मेशन ना दे, तभी आप ट्रेड लीजिए। और आप भी अवॉइड कीजिएगा, मैं आपको बोलूँगा क्या जाता है बीस दिन अगर ट्रेड नहीं करेंगे तो, ठीक है ना। तो कुछ मैं आपको ट्रेड तीन स्टॉक में बता रहा हूँ, जबरदस्त इसके अंदर कंफर्मेशन है और सुटेबल पैटर्न बन रहा है जो कि हाईली प्रॉफिटेबल है। वो प्रॉफिटेबल पैटर्न का ब्रेकआउट पे हम ट्रेड लेंगे। तो पहला है मेरा balkrisna इंडस्ट्री। देखिए रिसेंट हाई इसने बनाया था अट्ठाईस का, ठीक है ना। वहाँ से नीचे आया और नीचे आने के बाद देखेंगे एक राउंडिंग बॉटम बनाया, ठीक है ना। इसको हम बोलेंगे कप। कप के बाद सीधा गया, फिर नीचे आया, इसको हम बोलते हैं हैंडल, यानी कि ये कप एंड हैंडल फॉर्मेशन यहाँ पर बनाया। और एक चीज यहाँ पर देखिए, ये अल्ट्रा रेजिस्टेंट ले रहा है, एक दो तीन चार पांच छह सात और आठ। आठ दिन से इसी का ब्रेकआउट नहीं दे रहा और इसी के पास अपने आप को कंसोलिडेट करे। इस तरह का होने का मतलब क्या होता है, कंसोलिडेट कर रहा है। और इसके नीचे का मैं एसएल लगाऊंगा, यानी चौबीस सौ का मेरा एसएल है, ठीक है। जैसे चौबीस सौ सतहत्तर पे क्लोज हुआ है फ्राइडे के दिन, जैसे ये चौबीस सौ अस्सी के ऊपर निकलेगा, एक बड़ा सा आठ से दस परसेंट का ये ब्रेकआउट कैंडल देगा, ठीक है ना, क्योंकि आठ दिन का रेसिस्टेंट है और आठ दिन का कंसोलिडेशन है। जैसे ब्रेकआउट करेगा ये छब्बीस सौ पचास, छब्बीस सौ तक जाएगा। तो मैं देख रहा हूं मेरा रिस्क रिवार्ड काफी फेवरेबल है, यानी कि चौबीस सौ अस्सी पर मेरी एंट्री है, चौबीस रुपया मेरा एसएल है और छब्बीस सौ का मैं टारगेट, छब्बीस सौ पचास रुपया का मैं टारगेट लेके चल रहा हूं, यानी कि मेरा रिस्क रिवार्ड बहुत ज्यादा फेवरेबल है। और ये जैसे ब्रेकआउट देगा कप एंड हैंडल का, नए बायर इसमें आएंगे, क्योंकि नए बायर इसी का वेट कर रहा है, ठीक है ना। जैसे ये देगा ये, और अगर थोड़ा देर और रुकना चाहते हैं, प्रॉफिट बुक नहीं करना चाहते हैं, जैसे ये ब्रेकआउट देगा तो फर्स्ट टारगेट ये है। मैं ये ब्रेकआउट का टारगेट बता रहा हूँ कि जिस दिन भी ब्रेकआउट दिया छब्बीस सौ या छब्बीस सौ पचास तक का एक ही कैंडल बनाएगा, ठीक है ना। छब्बीस सौ या छब्बीस सौ पचास का एक ही मास्टर कैंडल बनाएगा, फिर यहाँ से धीरे धीरे करते हुए फर्स्ट टारगेट अट्ठाईस सौ तक का लेके चलेगा। इसका रिस्क रिवार्ड काफी फेवरेबल है, इसलिए मैं balkrisna इंडस्ट्री को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ। आप नजर बनाकर रख सकते हैं, चाहे मंडे के दिन ब्रेकआउट दे या ट्यूसडे के दिन। दूसरा स्टॉक है सीएजीएल, cgcl। cgcl का डे टाइम फ्रेम दो सौ नब्बे रुपया का इसका रिसेंट हाई था। और जैसे मैं बार बार बताता हूं कि ये जो चैनल है ना, ये है स्टेशन, यहाँ पर डराया है, सबको डराया है, ठीक है ना। और देखिए बूम करके गया, फिर वापस आया, फिर बूम करके गया, फिर वापस आया, बूम करके गया, और यहाँ पर आप पहचानिए दो बीस रुपया के ऊपर से जाकर ऊपर ही अब नीचे वापस नहीं आया तीसरा बार, यानी कि इसके ऊपर का हम निकाल सकते हैं, ठीक है ना। इसके ऊपर का हम अपनी पोजीशन बनाए, पहला टारगेट 290 का और एसएल मेरा 208 रुपया का एसएल रहेगा। मेरा मेरा एसएल जो रहेगा ये 208 रुपया का मेरा एसएल। ग्रीन कैंडल के नीचे क्लोज कर दिया, मैं निकल जाऊँगा, ठीक है ना, सीएजीएल का मैं ज्यादा इसमें नहीं बैठूँगा। तीसरा है जुबिलेंट इंग्रेविया, इसका रिजल्ट, ये फार्मा कंपनी है, ठीक है ना, इसका रिजल्ट बड़ा अच्छा है, इसलिए मैं रिजल्ट को प्ले करने की कोशिश कर रहा हूं। देखिए यहां से लॉन्ग बुलिश कैंडल बनाकर लेकर गया है, ठीक है ना, और ये ऑलमोस्ट अपने स्टेशन के पास आकर गया है और यही इसका सपोर्ट जोन था, यानी कि रिटेस्ट किया। जैसे इस दिन इतने के कंसोलिडेशन का इस मास्टर कैंडल से ब्रेकआउट किया था, ब्रेकआउट करने के बाद देखिए इसी के बीच में कंसोलिडेट किया, आया रिटेस्ट किया, ठीक है ना, रिटेस्ट किया और रिटेस्ट करके फिर यहीं से वापस जा रहा है। तो इसको मैं 580 के टारगेट लेकर मैं यहाँ पर पाँच सौ उनतीस है, 532 के ऊपर मैं खरीदारी करूंगा, 500 के नीचे का मेरा एसएल रहेगा, मेरा एसएल तो खैर ये है, 500 के नीचे का एसएल रख सकते हैं और 580 का टारगेट लेकर आप अपने इसमें पोजीशन बना सकते हैं दोस्तों। छोटा सा रिस्क लेकर चलिए, ज्यादा में ट्रेड मत कीजिए, क्योंकि न्यूज, क्योंकि मार्केट में इलेक्शन की वजह से बहुत ज्यादा वोलाटिलिटी है और इस वोलाटिलिटी में अपने कैपिटल को प्रोटेक्शन करना ही इन्वेस्टमेंट या ट्रेड है, ठीक है। समझिए, 20 दिन में कुछ फर्क नहीं पड़ने वाला है, सोच समझ कर ट्रेड लीजिएगा दोस्तों। Thank you.